दोस्तों, अगर आप भी मेरी तरह AirPods pro यूज़ करते हैं तो आप इसे डेली लाइफ में कैरी करते वक्त काफ़ी इसमें धूल और डस्ट, ईयर वैक्स वगैरह आपको देखने को मिल जाती है। क्योंकि ये हमारा वाइट कलर में है तो आप देख सकते हैं इसमें हल्की सी भी धूल मिट्टी काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे विजिबल हो जाती है, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करेंगे कि अपने एयरपॉड्स को कैसे अच्छे से क्लीन करें और यहाँ पे क्या-क्या चीज़ें हमें यूज़ करनी चाहिए इसे क्लीन करते वक्त, जिससे हमारे एयरपॉड्स डैमेज ना हो। हेलो गाइज़, मेरा नाम जुनैद है, welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं आप लोग? तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों अभी बात करते हैं कि यहाँ पे हमें अपने AirPods pro को क्लीन करने के लिए क्या-क्या चीज़ें चाहिए होंगी जिससे हम अपने एयरपॉड्स को ईजिली क्लीन कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपके घर में ईजिली अवेलेबल होंगी ये क्यू टिप्स, आपको क्यू टिप्स ले लेना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमारे पास कुछ टूथपिक्स हैं, टूथपिक्स भी आप यहाँ पे ले लीजिए। और एक प्रॉपर अल्कोहल आपको लेना है जिससे आप अच्छे से इसे क्लीन कर सकें। तो चलिए शुरू करते हैं क्लीनिंग प्रोसेस, हमें कैसे क्लीन करना है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे अपने एयरपॉड्स को बाहर निकाल के रख देना है। उसके बाद आपको एक क्यू टिप ले लेनी है, उसे या तो आप अल्कोहल से डिप कर लें या फिर जो है वाटर से भी आप इसे डिप कर सकते हैं, जिससे ये थोड़ी गीली हो जाएगी और धूल वगैरह इसमें चिपक जाएगी। तो अच्छे से आपको इसको प्रॉपर इसमें क्लीन कर लेना है। जो भी डस्ट वगैरह यहाँ पे लगी हुई है उस पर आप अच्छे से इसे घुमा दीजिए, जिससे ये अच्छे से क्लीन हो जाएगा। क्यू टिप में कॉटन लगी होती है जिससे आपके एयरपॉड डैमेज नहीं होंगे और अच्छे से यहाँ पे ये क्लीन हो जाएंगे। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं ये चार्जिंग पॉइंट है, इसको भी आपको अच्छे से कॉटन से साफ़ कर लेना है, जिससे अगर आपके एयरपॉड्स में धूल या डस्ट वगैरह जमी है और वो चार्जिंग लेने में प्रॉब्लम कर रही है तो आप यहाँ से इसे क्लीन करेंगे तो वो अच्छे से साफ़ हो जाएगी और आपके एयरपॉड्स अच्छे से चार्ज होंगे। इसी तरह से पूरे केस में आपको यहाँ पे अच्छे से साफ़ कर लेना है कॉटन की हेल्प से, क्यू टिप्स की हेल्प से, जिससे आपके एयरपॉड्स अच्छे से क्लीन हो जाए। क्यू टिप से आपके इसे कैप को भी अच्छे से साफ़ कर लेना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो बेंड हैं इनके अंदर भी आपको क्यू टिप से अच्छे से क्लीन कर लेना है। यहाँ पे भी आपकी धूल मिट्टी चली जाती है जो कि काफ़ी ख़राब लगती है, वाइट केस होने की वजह से ये काफ़ी विजिबल होती है। तो यहाँ पे अच्छे से क्यू टिप्स की हेल्प से यहाँ पे आपको साफ़ कर लेना है इसे, जिससे आपके एयरपॉड्स में ज़रा सी भी धूल मिट्टी यहाँ पे ना रह जाए। AirPods pro के केस के जो अंदर का हिस्सा है उसको हम लोगों ने साफ़ कर लिया है। उसके बाद आपको एक कॉटन का कपड़ा या फिर माइक्रो फाइबर क्लॉथ लेना है, उसकी हेल्प से आपको इसके ऊपर के केस को अच्छे से क्लीन कर लेना है, जिससे ये ऊपर से भी अच्छे से क्लीन हो जाए। अगर आपके एयरपॉड्स ज़्यादा गंदे हैं तो यहाँ पे आप हल्का सा अल्कोहल ले लीजिए और उसके बाद फिर से आप इसे साफ़ करिए, जिससे ये अच्छे से और साफ़ हो जाएगा और शाइनी आपको दिखने लगेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा एयरपॉड्स थोड़ा क्लीन हो चुका है। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं थोड़ी बहुत डस्ट आपको इसे कैप के नीचे देखने को मिल जाती है, तो उसके लिए आपको यहाँ पे एक टूथपिक ले लेनी है। टूथपिक लेने के बाद अच्छे से यहाँ पे इसे साफ़ कर लेना है। यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ पे जो भी धूल मिट्टी जमी है आप यहाँ टूथपिक की हेल्प से इसे भी क्लीन कर लीजिए अच्छे से।
यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, ये जो लाइंस हैं, इनमें भी आपको काफ़ी धूल डस्ट देखने को मिल जाती है। तो आप टूथपिक की हेल्प से इसे भी साफ़ कर लीजिए अच्छे से। साफ़ करने के बाद आपको फिर से एक कपड़ा ले लेना है साफ़, या फिर माइक्रोफाइबर क्लॉथ ले लेना है, उससे आपको अच्छे से इसे साफ़ कर लेना है अंदर भी और इसके बाहर भी। देखिए अब अच्छे से ये हमारा जो केस है वो साफ़ हो चुका है। चलिए अब यहाँ पे इसके चार्जिंग पोर्ट को देख लेते हैं। डेली लाइफ में यूज़ करने से आप इसे पॉकेट रखते हैं तो काफ़ी डस्ट वगैरह यहाँ पे आपके चार्जिंग पोर्ट में चली जाती है, जिससे आपके चार्जिंग में भी प्रॉब्लम हो सकती है। कभी कभी यहाँ पे आप देख सकते हैं ज़्यादा यहाँ पे धूल मिट्टी और जो है कॉटन के थ्रेड्स वगैरह यहाँ पे ज़्यादा चले जाते हैं, जिससे आपका चार्जर ही प्रॉपर लगता नहीं है। तो उसे भी आप टूथपिक की हेल्प से इसे भी अच्छे से यहाँ पर निकाल लें। चलिए देखते हैं यहाँ पे, देखिए आप यहाँ पे कितना ज़्यादा कचरा भरा हुआ है यहाँ पे, इसे आप निकाल लीजिए। और यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रॉपर हमारे जो है चार्जिंग पोर्ट क्लीन हो चुका है। यहाँ पर देख सकते हैं चार्जिंग पॉइंट भी यहाँ पे दिख रहे हैं। इसको निकालने के बाद यहाँ पे आप अच्छे से फिर से कॉटन के कपड़े से या फिर माइक्रोफाइबर क्लॉथ से इसे साफ़ कर दीजिए। केस को प्रॉपर साफ़ करने के बाद आपको एयरपॉड्स को साफ़ कर लेना है। तो यहाँ पे आप एयरपॉड्स ले लीजिए। यहाँ पे एयरपॉड्स देख सकते हैं आप काफ़ी गंदे हो चुके हैं। तो चलिए हम इन्हें भी साफ़ कर लेते हैं अच्छे से। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसकी सिलिकॉन टिप होने की वजह से आप जब भी इसे ईयर में लगाते हैं तो ये ईयर में सक हो जाती है और जो भी ईयर वैक्स वगैरह होती है यहाँ पे आपकी इसमें आ जाती है ईयर टिप्स में। तो इसे भी आपको टूथपिक की हेल्प से साफ़ कर लेना है, अच्छे से साफ़ करना है, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं अंदर एक जाली होती है, ये डैमेज ना हो इसलिए आपको ज़्यादा अंदर तक इसे नहीं करना है और इसे अच्छे से साफ़ कर लेना है। साफ़ करने के बाद आपको यहाँ से इसे हटा देना है, इस ईयर टिप को हटाने के बाद इसे आपको साइड में रख देना है और क्यू टिप की हेल्प से आपको यहाँ पे ये सारे जो है इसकी जालियाँ हैं इसे साफ़ कर लेनी है। यहाँ जितना भी कचरा लगा होगा वो आपका साफ़ हो जाएगा बहुत ही ईज़िली और अल्कोहल की हेल्प से आपके एयरपॉड्स अच्छे से साफ़ हो जाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों आपको चार्जिंग पॉइंट देखने को मिल जाते हैं, इसको भी आपको अच्छे से साफ़ कर लेना है कि यहाँ पे कोई भी कार्बन वगैरह जमा हो तो यहाँ से साफ़ हो जाए। आपको यहाँ पे नीचे भी इसे अच्छे से साफ़ कर देना है क्यू टिप की हेल्प से और फिर आपको माइक्रोफाइबर क्लॉथ या कॉटन कपड़ा लेना है, उससे आपको इसे साफ़ कर देना है अच्छे से। और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे जो एयरपॉड्स हैं वो क्लीन हो चुके हैं। आपको टूथपिक की हेल्प से इसकी जो जालियाँ हैं, अगर इसके अंदर थोड़ा बहुत कचरा जमा हुआ है तो आप इसे भी साफ़ कर दीजिए तो ये और अच्छे से साफ़ हो जाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये भी जाली बिल्कुल क्लीन हो चुकी है हमारी, यहाँ पे कोई भी डस्ट आपको देखने को नहीं मिलेगी। गाइज़ अगर आपके ये ईयर टिप काफ़ी ज़्यादा गंदे हो चुके हैं, ज़्यादा यहाँ पे ईयर वैक्स आपकी लग गई है, तो आप इसे धो भी सकते हैं जेंटली हाथों से। लेकिन याद रहे यहाँ पे इसके अंदर आपको एक जाली देखने को मिलेगी जिससे यहाँ पे ये प्रोटेक्ट करती है कि आपके मेन एयरपॉड्स की जो जाली है यहाँ पे धूल मिट्टी ना जा सके। तो इसे आपको डैमेज नहीं करना है, जेंटल हाथों से आपको इसे धो लेना है। चलिए इसे हम लगा देते हैं अपने एयरपॉड्स में। यहाँ पे आप देख सकते हैं अच्छे से ये क्लीन हो चुका है और इसे रख देते हैं अपने केस के अंदर। यहाँ पे आप देख सकते हैं केस भी हमारा क्लीन हो चुका है जो कि अभी काफ़ी अच्छा लग रहा है।
एयरपॉड्स हमारे वाइट होने की वजह से हल्की फुल्की भी डस्ट यहाँ पे काफ़ी विजिबल हो जाती है, जो कि काफ़ी ख़राब लगती है किसी के सामने अगर हम इसे यूज़ करते हैं तो। आपको महीने में दो बार या फिर हफ्ते में एक बार इसे साफ़ कर लेना है अच्छे से, जिससे आपके एयरपॉड्स नए जैसे दिखने लगेंगे। दोस्तों, ये थी हमारी छोटी सी वीडियो कि कैसे अपने AirPods pro को अच्छे से क्लीन करें बिना डैमेज किए हुए। आप लोगों को कैसी लगी? आई होप पसंद आई होगी। आप लोग वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कर दीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and thanks for watching.